कैसा होगा साल 2024? ये जिज्ञासा हर किसी के मन में जैसे जैसे दिसंबर पास आता है ना आने लग जाती है कि मेरा नया साल कैसा होगा फाइनेंशियली, मेरी मैरिड लाइफ या मेरी love life के लिए, मेरे बिजनेस के लिए, मेरी जॉब के लिए क्या क्या नई नई चीज़ें मेरे साथ हो सकती हैं। Is this year is a positive year और या फिर वही जो लगातार चला आ रहा था दुख दर्द वही कंटिन्यू होने वाला है। तो ये सारी जो आपकी मन में जिज्ञासाएं हैं आज के इस वीडियो में हम शांत करेंगे। खास तौर पे अगर आपकी मेष राशि है, अगर आपकी वृषभ राशि है या फिर आपकी मिथुन राशि है, तो इन तीन राशियों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। आपकी अगर कोई और राशि है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि बहुत ही जल्दी बाकी सभी राशियों के सेपरेट वीडियोस आने वाले हैं। तो शुरुआत करेंगे, ज्यादा समय आपका नहीं लगाएंगे। याद रखिएगा पूरा ध्यान से सुनिएगा, बार बार सुनिएगा और यहाँ पर मैं कोशिश करूंगा कि महीनों के हिसाब से भी बताऊं कि किस महीने में क्या होने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा है। वीडियो के एंड में मैं आपको हर एक राशि के लिए कुछ उपाय बताऊंगा जो कि आप पूरे साल, पूरे इंटायर ईयर में कॉमन रेमेडीज हैं जो आप कर सकते हैं। तो अब यहां तक अगर आप पहुंच गए हैं तो हम शुरुआत करेंगे कि कैसा होने वाला है मेष राशि का साल 2024। स्टार्टिंग की शुरुआत में देवगुरु बृहस्पति राशि में बहुत ज्यादा लाभ देने वाले हैं। इससे आपको सोसाइटी में मान सम्मान तो मिलेगा ही, आपका नाम प्रसिद्धि भी आपको बहुत मिलेगी। यानी कि कुछ ऐसा हो सकता है कि जैसे आपकी जॉब लगना या फिर आपका प्रमोशन होना या फिर आप हो सकता है सोशल मीडिया पे आने की तैयारी करें, इन्फ्लुएंसर बनने की कोशिश करें, अपने बिजनेस को ऑनलाइन लाने की कोशिश करें, जिस वजह से आपके नाम को, आपकी ब्रांड को प्रसिद्धि मिलनी शुरू हो जाएगी। इस साल आप देखेंगे कि आपने जो पिछले साल गलतियां करी है ना, वीक डिसीजन मेकिंग पावर की वजह से, वो अब धीरे धीरे फरवरी के बाद घटने लग जाएगी और आपकी डिसीजन मेकिंग क्षमता ज्यादा बेहतर हो जाएगी। इसी के साथ शनि महाराज की कृपा आप पर बरसने वाली है और ये आपके लिए वेल्थ का इंडिकेशन है। जो चाहेंगे वो मिलने की पॉसिबिलिटी 80% से भी ज्यादा है। इसके लिए अलावा अगर विदेश जाने की इच्छा है तो इस साल आपके विदेश जाने के योग स्ट्रांग है। ये जो मैं रिजल्ट बता रहा हूँ ना, इस साल के स्टार्टिंग के 2-3 महीने बाद ही आपको महसूस होने लग जाएंगे। हालांकि इसी वजह से आपके थोड़े बहुत खर्चे भी बढ़ सकते हैं और ये सिलसिला पूरे साल खर्चों का चलता ही रहेगा। अगर एक एक महीने का बात करूं तो साल के जनवरी, फरवरी और मार्च के महीनों में आपको फाइनेंशियली बहुत ज्यादा फायदा यहाँ पर होने वाला है। यहाँ पर किसी नई शुरुआत, जॉब स्विच या फिर बिजनेस में कोई रेवेन्यू इंक्रीमेंट जैसी चीजें दिखाई देती हैं। जो बेरोजगार हैं, नौकरी नहीं लगी है, वहां वो लोग भी इंटरव्यूज देना शुरू करें। इन्हीं महीनों में आपकी नई जॉब लगने के भी चांसेस हैं। देखिए होता क्या है ना कि कुछ रिजल्ट हमको ना 10-15 दिन पहले से मिलने लग जाते हैं। तो जनवरी की बात मैं कर रहा हूं तो आप देखना कि आपको 20 दिसंबर से ये रिजल्ट महसूस होने लग जाएंगे, क्योंकि एकदम से कुछ होता नहीं कि कट टू कट चल रहा है, ऐसा नहीं चलता, तो आगे पीछे थोड़ा बहुत चलता रहता है, तो इसका भी ध्यान रखेंगे। अगर मैं बात करूं आपसे अप्रैल मई जून में, तो थोड़े चैलेंजेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। खासतौर पे चैलेंजेस आपकी हेल्थ के, स्पेशली मेंटल हेल्थ से रिलेटेड होंगे। डिप्रेशन, एंजाइटी या फिर बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग की सिचुएशन में आप यहाँ फंसते हुए नजर आते हैं।
जुलाई, अगस्त और सितंबर में थोड़े हेल्थ इश्यूज यहाँ पर देखने को मिलेंगे और ज़्यादा। अब ये हेल्थ इश्यूज अब आपके पेट से जुड़े हुए होंगे, पैर की चोट या पैर में दर्द से या फिर मांसपेशियां हड्डियों के दर्द से जुड़े होंगे। यूटीआई और पीसीओडी जैसी प्रॉब्लम्स भी यहाँ पर इंक्रीज होती हुई नजर आती हैं। अब अक्टूबर और नवंबर में बात करें या दिसंबर की बात करें तो फाइनेंशियली ये तीन महीने आपके लिए बड़े फायदेमंद होने वाले हैं, यानी कि शुरुआत बहुत अच्छी होगी और अंत भी उससे ज़्यादा अच्छा होगा। इस तरह से ओवरऑल आप अपना एक ओवरव्यू ले सकते हैं कि साल आपका कैसा जाएगा। अब मैं एक एक सेक्टर के बारे में आपको समझाता हूँ। जैसे कि लव या फिर मैरिड लाइफ को देखें तो अगर love life की हम बात कर रहे हैं तो ये साल शुरुआती महीने जनवरी फरवरी में आ, सब कुछ ठीक है, जैसा चल रहा था वैसा ही चलेगा। सिंगल लोग सिंगल बने रहेंगे, मिंगल लोग मिंगल रहेंगे और लव मैरिजेस के योग यहाँ पर बनते हैं, लेकिन अभी नहीं। आपके लव अगर चल रहा है किसी के साथ तो कंटिन्यू रहेगा, उसमें कोई ब्रेक नहीं नजर आता है। अब आगे की बात आपके लिए जानना ज़रूरी है, जैसे कि मई, मई का महीना चीज़ें बदलने लगेंगी। रिलेशनशिप में आप मुझे टाइम नहीं दे रहे हो, मुझे प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हो, ऐसी चीज़ें एग्जामिन होने लगेंगी। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के बीच में भरोसे पर सवाल उठेंगे, किसी तीसरे की वजह से भी या फिर family की वजह से आपके रिश्तों में कड़वाहट यहाँ पे शामिल होने लगेगी। तो जनवरी फरवरी तो ठीक गया था, लेकिन अप्रैल मई का ये जो महीना होगा ये आपके लिए थोड़ा सा शक, लड़ाई झगड़े, नोक झोंक, आए दिन किसी ना किसी बात पे तू तू मैं मैं जैसी चीज़ों का आपको सामना करना पड़ेगा। इस दौरान आपके पार्टनर की हेल्थ खराब हो जाए, जिस वजह से और ज़्यादा कम्युनिकेशन में गैप बन जाए। अगस्त और अक्टूबर के बीच में आप अपने प्रियतम के साथ किसी अच्छी जगह घूमने की छोटी मोटी ट्रिप का प्लान बना सकते हैं, ताकि आपके रिश्ते में फिर से वो तरोताजगी और वो नयापन आ जाए। साथ ही आप इस शिद्दत में अपने लव वंस को चाहते हैं, ये आप उन्हें इसी ट्रिप पे बताएंगे। और अगर आप यहाँ पर ट्रिप बना रहे हैं तो कुछ बहुत खास होगा आप दोनों के साथ, ये भी आपकी राशि में नजर आता है। बात करें career की अगर, तो इस वर्ष मेष राशि वाले सभी जातकों के लिए career में अच्छे बदलाव, career में अच्छी ग्रोथ, अपना ऑफिस सेटअप करना, सीनियर्स के साथ मिलकर काम करना, सीनियर्स की सिफारिश से प्रमोशन मिल जाना, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। मेष राशि वालों, पिछले साल आपने अपने काम में जितनी भी मेहनत करी थी उसका रिजल्ट पाने का वक्त आ चुका है। इंक्रीमेंट, प्रमोशन, अप्रेजल, बॉस की तारीफें और टीम लीडर बनने जैसी सिचुएशंस भी आपके साथ इस साल हो सकती है। मार्च से अप्रैल के महीने में ये सारी चीज़ें पॉसिबल हैं और यदि आप नौकरी बदलने की सोच रहे हैं तो इसके लिए अगस्त का महीना आपके लिए सबसे ज़्यादा बेहतर होगा। वर्तमान में नौकरी में जो समस्याओं का सामना आपको करना पड़ रहा है, इस वजह से आप अगस्त के महीने में जॉब चेंज कर सकते हैं। मेष राशि इस साल career वाइज आपके लिए सिर्फ दो महीने सितंबर और अक्टूबर चैलेंजिंग है, बाकी career और बिजनेस दोनों के लिए आ, ये पूरा साल आपका अच्छा है। बिजनेस की बात उठी है तो बिजनेस की बात करें तो साल की शुरुआत में बिजनेस में नई हाइट्स को आप चूमेंगे, नए नए लोग आपके बिजनेस में होंगे, नए एम्प्लॉयज़, नई एमडी, नए सीईओ या फिर किसी भी तरह के आपके नए कर्मचारी जुड़ेंगे, जिस वजह से आपका बिजनेस और बेहतर होगा और ये चीज़ आपको करना ज़रूरी भी है। कोई भी व्यापार अकेले या वन मैन आर्मी से नहीं चलता, अगर चलता भी है तो बहुत स्केल पे नहीं जा पाएगा। तो अगर आपको स्केल करना है, जो कि 2024 में लिखा हुआ है, तो आपको अपनी टीम बहुत अच्छी बनानी पड़ेगी, भरोसेमंद और काबिल लोगों को अपनी टीम में लाना पड़ेगा। बिजनेस के लिए स्पेशली फरवरी, मार्च, अगस्त, अप्रैल और सितंबर, दिसंबर के महीने प्रॉफिटेबल माने जा रहे हैं। मार्च से अप्रैल के बीच में आपको फॉरेन कनेक्शन को बहुत ज़्यादा फायदा मिलता हुआ नजर आ रहा है। एंड जो भी लोग लंबे समय से नौकरी कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उनके मन में बिजनेस करने का प्लान बन रहा है, तो यहाँ पर मेरी एक सलाह है कि बहुत सोच समझ कर फैसला लीजिएगा। नौकरी छोड़कर बिजनेस मत करिए, नौकरी के साथ ही थोड़ा-थोड़ा स्टार्ट करने की कोशिश करिए, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। इस साल आपको विदेश जाने के कई मौके मिलेंगे, घूमने फिरने और बिजनेस की वजह से भी आप ज़्यादा व्यस्त होने वाले हैं। एजुकेशन बात करें तो एजुकेशन की जो भी स्टूडेंट गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, सितंबर अक्टूबर में सफलता मिल सकती है। अब पंडित जी ने कह दिया तो इसका मतलब नहीं कॉपी किताब बंद कर देना, पढ़िए, मेहनत करिए। बहुत गला काट प्रतियोगिता चल रही है, आप तो जानते ही हैं। सितंबर अक्टूबर आपकी राशि के लिए प्रॉफिटेबल लकी है। लक पे अगर कर्म का तड़का लग जाए ना तो बात बन जाती है। साथ ही मई से जून के बीच में समय आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित हो रहा है। वहीं अगर आप हायर एजुकेशन कर रहे हैं तो जनवरी से अप्रैल का महीना बहुत शुभ है आपके लिए। हालांकि इसके बाद मई, जून, जुलाई में आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ सकती है, जिसका रिजल्ट आपको अक्टूबर के महीने में मिलेगा। वहीं अगर आप विदेश जाकर पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं तो भी इस साल वो सपना पूरा होगा। हेल्थ वाइज ये साल आपके लिए मिला जुला रहने वाला है। हेल्थ रिलेटेड इश्यूज मैंने आपको पहले भी बताए हैं, बस उतना ही ज़्यादा होगा आपके लिए। अगर आप किसी तरह की फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं तो आप वायरस से इन्फेक्ट हो सकते हैं, स्किन रिलेटेड आपको बर्न हो सकता है, मेंटल या फिर सर दर्द जैसी चीज़ें आपको बार बार पकड़ सकती है। इसलिए इस साल कोशिश करिए कि किसी ना किसी फिजिकल एक्टिविटी में आप अपने आप को डाल दें। एक्चुअली जनवरी से अप्रैल के बीच का जो समय है ये मिला जुला है, इस दौरान हेल्थ रिलेटेड इश्यूज आपके आते जाते रहेंगे। अब अगर बात करें मेष राशि का पारिवारिक माहौल कैसा रहेगा तो फैमिली वाइज ये साल आपके लिए हैप्पीली शुरू होगा। जनवरी से जुलाई तक फैमिली मेंबर्स के बीच में एक अच्छी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी हद तक सपोर्टिंग आपको फील होगी। किसी भी पारिवारिक फैसले में शुरुआती महीनों में लाभ ही होगा। आप फैमिली मेंबर्स के विचारों को सुनेंगे एंड वो आपकी सारी बातें सुनेंगे भी, समझेंगे भी। हालांकि अगस्त से अक्टूबर के बीच में भाई बहनों के संबंधों में थोड़ा नोकझोंक, बुरा असर दिखता हुआ नजर आता है, इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद अक्टूबर से लेकर दिसंबर के बीच में आपके माता पिता के बीच की कुछ समस्याएं हो सकती हैं, जो कि आपके पारिवारिक माहौल को खराब कर देंगी। इवन माता की स्वास्थ्य खराब हो जाना जैसी चीजें भी आप देख सकते हैं। अब तीन उपाय जो कि आपको करने चाहिए इस साल सभी मेष राशि वाले जातकों के लिए। पहला उपाय है किसी भी तरह से भगवान श्री गणेश की पूजा करना अब आप शुरू कर दीजिए। डेली एक रूटीन बनाइए। अब आप गणेश चालीसा पढ़ सकते हैं, गणेश जी की आरती कर सकते हैं डेली बेसिस पे। किसी भी तरह से आप गणेश जी की पूजा आराधना में लिप्त हो जाइए। दूसरा है सूर्य नमस्कार। सूर्य नमस्कार हर दिन आप करेंगे, सूर्य को जल भी हर दिन आप चढ़ाएंगे। ये आपके स्वास्थ्य के लिए और आपकी प्रोडक्टिविटी को पूरे साल मैनेज करके रखेगा। तीसरा है हर सैटरडे को आप माता काली की पूजा करेंगे, माता काली के बारे में और पढ़ेंगे उन्हें और समझेंगे ताकि आपकी आध्यात्मिक वृद्धि हो सके। तो ये था मेरी तरफ से मेष राशि वाले सभी जातकों का 2024 कैसा होने वाला है। सो, यहाँ पे अगर मैं ओवरऑल एक व्यू दूं मेष राशि वालों आप सभी के लिए, तो करियर वाइज जॉब हो या बिजनेस हो, दिस इज योर ईयर, ये साल आपका है करियर के लिए। हेल्थ इश्यूज थोड़े से यहाँ ज़्यादा नजर आते हैं अगर हम कंपैरिजन करें 2023 से, लेकिन इसमें से आपकी राशि के हिसाब से कुछ बहुत सीरियस नहीं बताया जा सकता, वो आपकी पर्सनल कुंडली से ही बताया जा सकेगा। कुछ महीने हैं जिसमें हेल्थ इश्यूज है जो मैंने इस वीडियो में बताया, उनमें ध्यान रखिएगा, बाहर का मत खाइएगा और अगर आप फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें वैसे ही नहीं होंगी। प्रेमी रिश्तों के लिए कुछ महीने गड़बड़ हैं, लेकिन ओवरऑल ये साल अच्छा है। एक ओवरव्यू अगर आप अपने साल का देखना चाहते हैं तो शुरुआत के महीने में एनर्जी ज़्यादा है, फोकस ज़्यादा है, काम भी स्पीड में बन रहे हैं, बीच में थोड़ा सा पॉज आएगा, फिर थोड़ा सा अच्छा होगा और एंड बहुत अच्छा होगा। तो 2024 का जो एंड है वो आपके लिए 2024 की शुरुआत से भी बेहतर होगा। ओवरऑल मैंने आपको मेष राशि वालों का पूरा 2024 कैसा जाएगा हर एक सेक्टर को टच करने की कोशिश करी है। अब आपकी ये जिम्मेदारी है कि आप मुझे कमेंट करके बताएं कि क्या जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें आपने फील करनी शुरू करी हैं और वो कौन सा आपका एक डिज़ायर है, सिर्फ एक, जो आप चाहते हैं साल 2024 में पूरा हो जाए, वो भी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए अब शुरू करते हैं और जानते हैं कैसा होगा वृषभ राशि वालों के लिए साल 2024 का ये पूरा समय। वृषभ राशि वाले जातकों, आप पूरे साल शनिदेव के साथ रहने वाले हैं, क्योंकि इस पूरे साल आपके टेंथ हाउस में शनिदेव भरपूर आपसे मेहनत करवाएंगे। दसवां घर हमारे कर्म का होता है, हमारे कर्म करने के स्टाइल का होता है, इसलिए ये साल आपके लिए मेहनत वाला साल होने वाला है। लेकिन इसी मेहनत के साथ साथ career में ग्रोथ और जॉब में प्रमोशन, इंक्रीमेंट जैसी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। इस साल आप जो भी सोचेंगे वो पूरा होने के 90% चांस हैं, आपकी डिजायर पूरी होने की बहुत अच्छे चांस है। family और फ्रेंड सर्कल में थोड़ी बहुत उठापटक होगी। कई सारे लोग इस साल जो अच्छे फ्रेंड नहीं थे, बस दिखावा करते थे आपका दोस्त बनने की, वो छट जाएंगे। धर्म कर्म के मामलों में आप काफ़ी रुचि लेंगे और इस तरह की धार्मिक यात्राओं में आप अपने दोस्तों या परिवार के साथ ट्रैवल करने भी जा सकते हैं। आपको अपने धन को लेकर, मनी को लेकर थोड़ा सा सजग रहना पड़ेगा और इन्वेस्टमेंट अगर अभी तक नहीं शुरू करी है तो कर दीजिए। नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि बजट बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है और फाइनेंशियल टेंशन आपको क्रिएट हो रही है। तो अगर साल की शुरुआत में ही आप इसका मैनेजमेंट करके चलेंगे तो ऐसी कोई बड़ी समस्या आपके पास नहीं आएगी। हालांकि मई के बाद फाइनेंशियल सिचुएशन बेहतर हो ही जाएगी आपकी, लेकिन इससे पहले अप्रैल, मई और जून में आपको कर्ज की वजह से फाइनेंशियल अप्स एंड डाउन्स भी देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ इसके साथ जनवरी, फरवरी हेल्थ इश्यूज भी देखने को मिल सकते हैं। आप चलिए बात करते हैं आपकी लव और मैरिड लाइफ के बारे में। तो इस साल वृषभ राशि वालों, आपको love life और मैरिड लाइफ दोनों में ही उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है और ये साल की शुरुआत में ज्यादा देखने को मिलेगा आपको। एक दूसरे को समझने में समस्याएं आएंगी, जिससे आपके प्रेम की डोर थोड़ी सी नाजुक होती हुई नजर आती है। यदि आप इसको समय रहते हुए संभाल लेंगे तो अच्छा है, अदरवाइज टूटने का भी खतरा यहाँ पे नजर आता है। इस साल आपको एक और बात पर ध्यान रखना होगा कि आप जिनसे प्रेम करते हैं आप उनके साथ जितना हो सके उतना वक्त बिताएं या उन्हें इंपॉर्टेंस दें, तो आपके रिश्ते बखूबी बने रहेंगे। कई बार ना हम जिनके साथ रहते हैं उनको इग्नोर करने लगते हैं जैसे जैसे समय बीतता है कि अरे ये तो है ही मेरे साथ, दूसरी चीज़ों पे मैं गौर कर लेता हूँ, लेकिन नहीं, वो इंसान जो आपके साथ सालों साल हैं उनको इंपॉर्टेंस देना ज़रूरी है। हालांकि इस साल अंतिम छः महीनों में खासकर अगस्त से लेकर अक्टूबर के बीच में आपके love life अनुकूल हो जाएगी। कोई लड़ाई झगड़े चल रहे थे तो वो खत्म हो जाएंगे और विवाह के योग भी बनने लग जाएंगे जिनकी विवाह की उम्र हो गई है। अगर बात करें आपके career की, तो इस साल वृषभ राशि के जातकों को अपने career में हैप्पीनेस देखने को मिलती है। आप अपनी नौकरी में अपना सब कुछ लगाकर मेहनत करेंगे और खूब मेहनत करवाएगा ये साल आपसे, इसलिए आपको बहुत कम ऐसे दिन मिलेंगे जब आप खाली बैठे हुए हैं, बल्कि आपके काम का बोलबाला भी चारों तरफ यहाँ फैलने वाला है, यानी कि यार ये मेहनत से काम करता है, इस चीज़ को सब नोटिस भी करेंगे और लोग अब आपको सीरियसली लेने भी लग जाएंगे। प्रमोशन के चांस बनते हैं खासतौर पर अप्रैल से जून के महीने के बीच में। अगर हम बात करें आपकी इंक्रीमेंट की, तो ये भी जून से दिसंबर के बीच में बनता है, छः महीने का टाइम है, लेकिन खासतौर पे इसमें जून, जुलाई और अगस्त ये तीन महीने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके इंक्रीमेंट के लिए। बस याद रहे, किसी की बातों में आकर कुछ उल्टा सीधा मत कर देना, कोई भी ऐसा कार्य मत करिएगा जो इलीगल है, क्योंकि शनिदेव आपके टेंथ हाउस को संभाल रहे हैं। अगर ऐसे व्यक्ति कोई इलीगल कार्य करते हैं, बहुत बड़ी मार पड़ती है, बहुत बहुत बेइज्जती होती है, इसलिए सावधान रहिएगा। अगर बात करें एजुकेशन की, तो जो छात्र गवर्नमेंट एग्जाम्स की या किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये साल मेहनत वाला साल है, मेहनत ज़्यादा रिजल्ट कम जैसी सिचुएशन देखने को मिलती है। उसके बावजूद मैं कहूँगा कि अक्टूबर का महीना एकमात्र ऐसा महीना है जब आपको अपनी सभी मेहनत के रिजल्ट अचानक से मिल सकते हैं। लॉटरी जैसी लग सकती है, लेकिन बहुत तगड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। जितनी मेहनत अभी आप कर रहे हैं, सोच लीजिए ये कम है। आपका 2024 में एग्ज़ाम वाले बच्चों के लिए मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। घर से दूर जाकर पढ़ाई करने पड़े ऐसी सिचुएशन भी बनती है। वहीं जो लोग विदेश जाकर पढ़ना चाहते हैं, सपना देख रहे हैं, कुछ उतार चढ़ाव का या फिर डिलेज का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि फरवरी से मार्च और जून से जुलाई के बीच में आप विदेश जाने में अगर प्रयास करेंगे तो सफलता यहाँ पे मिल सकती है, लेकिन फिर भी किसी न किसी गवर्नमेंट इशू की वजह से डिले देखने को मिलता है। हेल्थ की अगर बात करें तो हेल्थ वाइज ये साल मेष राशि की तरह ही आपके लिए भी मिला जुला रहने वाला है। 18 जनवरी से 12 फरवरी में थोड़ा सा पेट दर्द, सर दर्द, पीठ दर्द, कमर दर्द, ये सारी सिचुएशन बनी रहेगी, लेथार्जी फील होगी बॉडी में। जनवरी से अप्रैल के बीच में समय थोड़ा मिला जुला रहेगा। यहाँ पर आप ना थके थके महसूस करेंगे, जबकि आपने कोई काम नहीं किया होगा या फिर कोई फिजिकल वर्क नहीं किया होगा, मेंटल वर्क भले किया हो, पर बॉडी ऐसे लगेगी कि जैसे न जाने कितनी मेहनत हमने करी है। इस तरह का इल्यूजन आपको हो सकता है। अगर आपकी family की बात करें तो वृषभ राशि के जातकों के लिए साल में एक अच्छी शुरुआत देखने को मिलती है परिवार के साथ। यहाँ पर आपके पिताजी से आपकी अच्छी बनने लग जाएगी और पिताजी की सलाह की वजह से आपको लाभ होगा। माताजी पिताजी दोनों की हेल्थ खराब हो सकती है, खासतौर पे सर्दियों के जो टाइम आएगा आपके स्टेट में, उसमें माता पिता दोनों की स्वास्थ्य नाजुक नजर आते हैं। भाई बहनों के साथ आपके रिलेशन मजबूत हो रहे हैं, ठीक हो रहे हैं। साल के बीच में अप्रैल से जून के बीच पारिवारिक तनाव बढ़ सकता है, किसी संपत्ति को लेकर विवाद होने की संभावनाएं बढ़ सकती हैं, लेकिन इस बीच आपको पेशेंस रखना पड़ेगा और सारी चीजें इजीली शॉर्ट आउट करनी पड़ेंगी। बहुत पेशेंस से काम करना पड़ेगा।
हड़बड़ी में, तबातड़ी में कोई काम आपका नहीं होगा। तो ये साल पेशेंस का साल है और परसीवरेंस के साथ लगातार हार्डवर्क करने का साल आपके लिए है। आप अपने परिवार के साथ अगस्त से अक्टूबर के बीच में कोई तीर्थ यात्रा प्लान कर सकते हैं और उसे एग्जीक्यूट भी कर सकते हैं। इसके अलावा नवंबर और दिसंबर के बीच में किसी दूर के रिश्तेदार की शादी में भी जाना पड़ सकता है और ये एक ऐसा इवेंट होगा जब आपकी सारी फैमिली, सारे रिश्तेदार एक जगह होंगे। अब बात करें उन रेमेडीज की जो कि इस पूरे साल में वृषभ राशि के जातकों को करना है। गौ माता की जितनी हो सके सेवा करिए और माता लक्ष्मी को अपना आराध्य मानकर उनकी भी स्तुति करिए। आप शुक्रवार को महालक्ष्मी अष्टक का पाठ कर सकते हैं या फिर श्री सुक्तम का भी पाठ कर सकते हैं। तो ये था वृषभ राशि वाले सभी जातकों मेरी तरफ से कैसा होने वाला है साल 2024 आपके लिए। अब ये आपकी जिम्मेदारी है कि इनमें से कौन सी बातें आप अभी से फील करने लग गए हैं और वो एक डिजायर जो आप चाहते हैं कि इस नए साल में आपका पूरा हो जाए वो आप कमेंट करके बताएंगे। भगवान करे जो लोग कमेंट करें उनकी ये डिजायर फुलफिल हो जाए। चलिए अब इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो की आखिरी राशि यानी कि कैसा होगा साल 2024 का ये पूरा समय मिथुन राशि के सभी जातकों के लिए, उसे डिस्कस करते हैं। मिथुन राशि वालों के लिए ये साल की शुरुआत फाइनेंशियल वाइज तो बहुत अच्छी रहने वाली है, लेकिन love life या फिर मैरिड लाइफ में उतनी मजबूती नहीं दिखाई देती है। साथ ही शनि महाराज आपके भाग्य के स्वामी हैं, तो भाग्य स्थान में रहकर आपके भाग्य को पहली बार ये मजबूती देने वाले हैं, जिससे आपकी रुकी हुई योजनाएं जरूर सफल होंगी। अटकले अटके हुए जो काम थे तेजी पकड़ेंगे, आप कई कामों में सफल इस साल होने वाले हैं। हालांकि राहु और केतु की वजह से हेल्थ वाइज भी कई महीनों में आपको इश्यूज आएंगे। फाइनेंशियल जैसे मैंने कहा था ओवरऑल तो ठीक है, बट हाँ बिजनेस में थोड़ा एक टाइम आएगा जब आपको उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा, खर्चे तेजी से बढ़ने लग जाएंगे। career वाइज अगर बात करें तो मिथुन राशि के जातकों के लिए career में इस साल कार्य क्षेत्र में शॉर्टकट लेने से बचना चाहिए। भले ही आप कितनी ही समझदारी दिखाएं, आप हर काम को चुटकी बजाते हुए हल करने में सक्षम नहीं हैं, इसलिए शॉर्टकट नहीं, लॉन्ग टर्म में काम को बहुत मेहनत से और अच्छे सलीके से करना पड़ेगा। हालांकि वर्ष की शुरुआत अच्छी रहेगी, आपको अपनी नौकरी में सफलता भी मिलेगी, आप जल्दी जल्दी अपना काम पूरा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन किसी वजह से वो धीरे धीरे या डिले हो जाएंगे। इस साल आपको एक बीमारी लगने वाली है और उस बीमारी का नाम है कंपैरिजन करने की। अपने दोस्तों से, अपने कलीग्स के साथ कंपैरिजन करके खुद को दुख देने की आदत इस साल आप डेवलप कर लेंगे, इसलिए इससे बच के रहिए। मार्च के अंत से अप्रैल के बीच आपको प्रमोशन मिलने की संभावना यहाँ पर बनी हुई है। मई के महीने के बाद से आपकी नौकरी के सिलसिले में दूसरे राज्य या दूसरे देश में जाने के भी योग हैं। 18 सितंबर से 13 अक्टूबर के बीच में आपको किसी नई नौकरी का अवसर भी यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ रहा है। यदि आप नौकरी बदलना चाहते हैं तो ये वो समय है जब आपको बदल लेना चाहिए। अब एक एक करके आपके लाइफ के अलग अलग सेक्टर को समझते हैं, जैसे कि love life. मिथुन राशि के जातकों के लिए इस साल की शुरुआत में love life और मैरिड लाइफ में थोड़ी बहुत दिक्कतें यहाँ पे शुरुआत में देखने को मिलेंगी। तनातनी होगी, बहस होगी, इसलिए सावधानी बरतनी चाहिए। रोका हो रखा है लेकिन ज़रूरी नहीं है शादी हो, ऐसी भी इतना डिफिकल्ट है, इसलिए love life में आराम से कन्वर्सेशन बनाकर रखिएगा। हालांकि फरवरी में आप अपने लव पार्टनर को प्रपोज कर सकते हैं, ये फरवरी का महीना ठीक है आपके लिए, आपको सैड नहीं करेगा। जुलाई और अगस्त का इंतजार जरूर करिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो सिंगल है मिंगल होने की यहाँ पे भारी संभावना है। उसके बाद अक्टूबर का महीना अच्छा रहेगा।
आप रिलेशनशिप के मामले में सच्चे और ईमानदार बने रहें और ईमानदारी से अपनी बात सामने वाले को कन्वे करते रहें ईमानदारी से, तो आप दोनों का तालमेल बना रहेगा। क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए समय निकालिए। ज़िंदगी बड़ी छोटी सी है ना, तो जो लोग ज़रूरी हैं आपके लिए, जो लोग इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए, उनके लिए आपको समय निकालना चाहिए, घूमने फिरने का प्लान बनाना चाहिए। बात करेंगे आपकी एजुकेशन की, तो इस साल शनि महाराज आपको पढ़ाई में ज़्यादा मेहनत कराने वाले हैं और आपको पता चलेगा कि आखिर गवर्नमेंट एग्जाम होता क्या है। ये साल प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए कठिन समय हो सकता है। हायर एजुकेशन की बात करें तो आप अपनी डिग्री इस साल ज़रूर कंप्लीट कर पाएंगे, भले ही उसमें कुछ रुकावटें आएँ, मन ना करे, पढ़ने में ना लगे, लेकिन at the end of the day result आपके फेवर में आएगा। अपनी शिक्षा को पूरी करके कामयाब बनेंगे। वहीं अगर आप घर से बाहर जाकर पढ़ना चाहते हैं तो ये वो साल है जब आपकी ये मनोकामना पूरी होगी। अगस्त से नवंबर के बीच में आपको काफ़ी भारी सफलता यहाँ पे दिखाई देती है। बात करेंगे आपके परिवार के बारे में, तो पारिवारिक रूप से मिथुन राशि के जातकों के लिए ये साल कुछ कठिन चुनौतियां लेकर आने वाला है। पारिवारिक जीवन में स्ट्रेस, आपके माता-पिता में जो पिताजी हैं उनकी सेहत में कोई खराबी, एक दूसरे पर भरोसा कम होने की वजह से लड़ाई झगड़े की भी नौबत आ सकती है। इससे बचने के लिए आपको घर वालों को समझाना चाहिए, सहजता से बात करनी चाहिए। अप्रैल से अगस्त के बीच में स्थिति अच्छी हो जाएगी, सब कुछ मिल, सब लोग मिलजुल कर रहेंगे। लेकिन सितंबर के महीने में फिर से कोई ऐसी बात आएगी जिससे कि घर में संपत्ति या फिर घर वालों के व्यवहार से कोई माहौल खराब हो जाएगा बेसिकली। हालांकि 23 अप्रैल के आसपास जब मंगल का गोचर आपके दसम भाव में होगा तो वो समय आपकी माता जी के स्वास्थ्य को पीड़ित करेगा, इसलिए उनको ज़्यादा बीपी का प्रॉब्लम या लंग्स का प्रॉब्लम या फिर घुटनों में दर्द जैसी चीज़ें बढ़ जाएंगी। बात करेंगे 2024 में आपकी सेहत। साल की शुरुआत ही दिनों में ही हेल्थ वाइज आपका समय बहुत अच्छा नहीं है। सूर्य और मंगल की स्थिति आपके स्वास्थ्य में समस्याओं में बढ़ोतरी करती है। रहन सहन और खाने पीने से ये समस्याएं बढ़ेंगी। छाती में इन्फेक्शन हो सकता है, फेफड़ों या लंग्स में भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप किसी ऐसे इलाके में रहते हैं जहाँ की हवा प्रदूषित है, उसे चेंज करने के बारे में सोचना चाहिए। सुधार में बदलाव आपको बाद में दिखाई देगा जब आप अपनी दिनचर्या में सुधार करेंगे। इसके बाद अक्टूबर और नवंबर के महीनों में पैर दर्द, आंखों में दर्द या फिर दांतों की कोई समस्या भी आपको मिल सकती है। इन समस्याओं से रिलीफ आपको प्रैक्टिकल रेमेडीज करके ही मिलेगा। अब बात करेंगे मिथुन राशि के career, जॉब या फिर बिजनेस के बारे में। मिथुन राशि वाले जातकों को इस साल career में कुछ महीने ऐसे मिलेंगे जिसमें आपको जॉब में प्रमोशन या फिर इंक्रीमेंट जैसी चीज़ें दिखाई दे रही हैं, और वो महीने हैं अप्रैल, जून, जुलाई और उसके बाद सितंबर और अक्टूबर। यही वो महीने भी हैं जब आप अपने लिए जॉब स्विच करना या फिर किसी बड़ी कंपनी में अप्लाई करने जैसी चीज़ें कर सकते हैं। अगर आप अभी तक जॉब नहीं लगी है, बेरोजगार हैं, तो भी जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी के महीनों में क्या होगा, दो तरह के लोग हैं, एक है जॉब कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाले काम, ओवर वर्कलोड या फिर बॉस से अनबन, ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं।
और जो लोग जॉब नहीं कर रहे हैं ऐसे लोग मेंटली यहाँ पर परेशान की जॉब लग क्यों नहीं रही है, घर में भी ताने, रिश्तेदारों के भी ताने और खुद में भी डिमोटिवेटेड फील कर सकते हैं। लेकिन व्यापारी लोगों के लिए ये साल मोटा मोटा मैं कहूँगा कि ऑन द पॉजिटिव नोट बहुत अच्छा होने वाला है। मिथुन राशि वाले जातकों शनि जब भाग्य के स्थान को कंट्रोल करते हैं तो सीधे कह देते हैं जो करोगे उसकी रोटी खाओगे। शनि कॉपरेशन की भी बात करते हैं और शनि बात करते हैं कि आपका जो लोअर स्टाफ है वो कितना स्वामी भक्त है। अगर आपका लोअर स्टाफ आपको गालियां देता है तो समझ जाइए ये साल खराब जाएगा, लेकिन अगर आपका लोअर स्टाफ आपसे खुश है, आपकी पूजा करता है, तो ये साल आपका उतना ही अच्छा जाएगा। तो ये था मिथुन राशि के लिए ओवरऑल मेरा व्यू कि कैसा जाने वाला है उनका साल 2024। अब कुछ उपाय जो कि हर एक मिथुन राशि वाले जातक को करने चाहिए। पहला, विष्णु जी की पूजा आपको शुरू कर देनी चाहिए। दूसरा, माँ चंडी की आराधना भी हर शनिवार के दिन आप करेंगे। विष्णु जी की बुधवार को, माता चंडी की आप शनिवार को, किसी भी तरह से जो जिसमें भी आपका दिल लगे वो करना है। और इस साल कम से कम 3 बार देवी के धाम, वैष्णो देवी हो गया या कामाख्या धाम हो गया, ऐसे धाम जरूर जाइएगा, आपके लिए काफी प्रभावशाली रहेगा। तो ये था मिथुन राशि वाले जातकों का कैसा होगा साल 2024। अब आपको कमेंट करके ये बताना है कि वो एक डिजायर जो आप चाहते हैं कि इस नए साल में भगवान पूरा कर दे, वो क्या है, कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो मेष, वृषभ और मिथुन राशि के राशिफल हमने सुन लिए, बाकी की राशियों के राशिफल भी बहुत जल्दी अपलोड होने वाले हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।